गाइज मान लो कि आपका यहाँ पे किसी भी तरीके का स्टॉक्स खरीदा हुआ है एंड उस स्टॉक्स के अंदर अगर आपको Inactive Portfolio या फिर इनएक्टिव स्टॉक्स इस तरीके का शो हो रहा है तो 2024 के अंदर आके आपको उसका सॉल्यूशन क्या करना चाहिए जिससे कि आपका वो बहुत जल्दी ठीक हो जाए या फिर वो ठीक नहीं होगा, क्या होगा क्या नहीं होगा, सब कुछ इस वीडियो के अंदर बता देता हूँ। दोस्तों बेसिकली इनएक्टिव स्टॉक्स का मतलब होता है आपका जो स्टॉक है वो स्टॉक को इनएक्टिव कर दिया गया है। तो गाइज खास करके इसको किया कब जाता है, जब सेबी का कोई भी रूल्स आते हैं एंड उस रूल्स को कोई भी स्टॉक्स अगर फॉलो नहीं करता, सेबी का रूल्स एंड रेगुलेशन की वजह से उस स्टॉक्स को इनएक्टिव कर दिया जाता है। या फिर कई बार होता है क्या है कि कोई स्टॉक्स हो, उस स्टॉक्स को अगर ब्रेक करना है तो इसके लिए भी कई दिन उनको इनएक्टिव कर दिया जाता है एंड इनएक्टिव होने के बाद वो फिर से जब एक्टिव हो जाते हैं तो आपका जो पीएनएल है वो पीएनएल ठीक ही आपको देखने के लिए मिलता है। लेकिन दोस्तों खास करके होता क्या है कि अगर आपके पास एक पेनी स्टॉक है तब आएगा आपको दिक्कत। मान लो कि किसी भी तरीके का आपने एक पेनी स्टॉक बाय करके रखे हुए हो एंड वो जो पेनी स्टॉक है वो पेनी स्टॉक बहुत ही खराब है, आपने सिर्फ और सिर्फ पांच रुपए का भाव पे उसको बाय करके रखे हो। लेकिन मैक्सिमम टाइम होता क्या है कि इस तरीके का जो भी स्टॉक होता है वो स्टॉक फ्रॉड होता है। तो आपको फ्रॉड स्टॉक से बचना है। फ्रॉड स्टॉक से बचने के लिए आप जस्ट 700 करोड़ वैल्यूएशन का ऊपर, मार्केट कैपिटलाइजेशन के ऊपर जो भी स्टॉक आपको देखने के लिए मिले उस उसी स्टॉक्स पे आप इन्वेस्ट कर सकते हो। लेकिन मैं किसी भी तरीके का आपको इन्वेस्टमेंट का एडवाइस नहीं दे रहा हूं। अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हो तो सबसे पहले आप आपका फाइनेंशियल एडवाइजर से आप बातें कर लो, उसके बाद आप इन्वेस्टमेंट करो। तो दोस्तों मैं आपको जस्ट एग्जाम्पल दे रहा हूं कि मान लो कि एबीसी कोई एक स्टॉक है, उस स्टॉक्स का प्राइस को अगर ब्रेक करना है, यहाँ पे करना क्या होगा कि इनका जो प्राइस है वो प्राइस भी हाफ हाफ हो जाएगा। तो सेम तरीके से ये जो ब्रेक करना होगा इसके लिए कुछ दिन टाइम लग जाता है, तो ये टाइम की वजह से भी इसको इनएक्टिव कर दिया जा सकता है। लेकिन मैक्सिमम टाइम होता क्या है कि पेनी स्टॉक बहुत ही गलती करते हैं, बहुत सारे डेबिट रहते हैं, वो डेबिट को क्लियर ना करने की वजह से इस तरीके का स्टॉक को इनएक्टिव कर दिया जाता है। दोस्तों अगर आपके पास किसी भी तरीके का स्टॉक आता है जो इनएक्टिव है तो आपको जस्ट गूगल पे जाके आपको एनएसई का वेबसाइट में जाने के बाद उस स्टॉक का नाम शेयर कर देना है एंड जैसे आप नाम शेयर करोगे वहां पे तो आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि उसको किस रीजन की वजह से इनएक्टिव कर दिया गया है। दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं कि अगर आपका एक स्टॉक्स मान लो कि एक हफ्ता हो गया अभी तक इनएक्टिव से एक्टिव नहीं हुआ तो आपको करना क्या चाहिए। दोस्तों सबसे पहले तो आप वहां पे कुछ नहीं कर सकते, जस्ट एक ही चीज हो सकता है कि वो एक्टिव हो जाए एंड आपका पैसा आपको फिर से वापस मिले। या फिर होता क्या है कि कई बार एग्जिट पोल निकलता है, इसकी वजह से वहां पे एक मीटिंग अरेंज होता है एंड उस मीटिंग में डिसाइड होता है कितना पैसा आपको वहां से बैक मिल सकता है। तो इस तरीके से एग्जिट पोल निकलता है एंड वहां पे कुछ ठीक होता है कि आपको कितना परसेंट वहां पे आपका पैसा का वापस मिलेगा। तो दोस्तों इसलिए मैं आपको बताता हूँ कि आपको इन्वेस्टमेंट से पहले सबसे पहले आप दो चार बार खुद से रिसर्च करो, उसके बाद सही से कोई भी स्टॉक को चूज करो। आप जस्ट रैंडमली किसी से सुन के या फिर किसी भी तरीके का पेनी स्टॉक जो आपको एक रुपए दो रुपए में मिल रहा है उसी को आप बाई मत कर लो, क्योंकि वहां पे पैसे जाने का आपका मैक्सिमम चांसेस है। तो दोस्तों आगे होप कि आपका सभी डाउट क्लियर हो गया होगा। अगर आपको किसी भी तरीके का डाउट है तो हम लोग को कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। एंड दोस्तों अगर आप देखोगे यहाँ पे तो मेरा यहाँ पे जैसे कि बहुत सारा स्टॉक्स यहाँ पे अवेलेबल है। दोस्तों अगर आप सोच रहे हो कि ये कौन सा स्टॉक है एंड कौन सा प्लेटफॉर्म को मैं यूज कर रहा हूँ, दोस्तों ये angel one का प्लेटफॉर्म है। angel one को अगर आप चाहते हो तो इजीली आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। मेरा जो लिंक है उसके थ्रू अगर आप जाके इसको डाउनलोड एंड रजिस्ट्रेशन करोगे एंड थर्टी डेज के लिए आपको बिल्कुल फ्री में फ्यूचर एंड ऑप्शन ट्रेडिंग करने के लिए छूट मिल जाता है और आपको किसी भी तरीके का ब्रोकरेज नहीं लगेगा। एंड उसी के साथ आपको दो ऑफर और मिलता है कि एनुअल मेंटेनेंस चार्ज आपका जीरो हो जाएगा एंड आपका जो भी इक्विटी ट्रेडिंग करोगे वो भी आपका जीरो हो जाएगा एक साल के लिए।